दोस्तों, आज का हमारा विषय है कि आखिर प्राकृतिक तौर पर हम अपने शरीर में टेस्टोस्टेरोन के स्तर को किस प्रकार बढ़ा सकते हैं, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों के मुझे इस विषय में टेलीग्राम, व्हाट्सएप या कमेंट्स के माध्यम से मैसेज प्राप्त हो रहे थे। आप में से काफ़ी लोगों के मुझे कॉल भी प्राप्त होते थे जो इस विषय में जानना चाह रहे थे। तो आज के इस वीडियो में हम इसी विषय के ऊपर विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। ना केवल आपको प्राकृतिक तौर पर टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने के लिए एक आयुर्वेदिक नुस्खा मैं बताऊंगा, बल्कि आपको उन जरूरी कार्यों से भी परिचित करवाऊंगा, उन जरूरी चीज़ों से भी परिचित करवाऊंगा जिन्हें किए बिना आप अपने शरीर में प्राकृतिक तौर पर टेस्टोस्टेरोन के लेवल को कभी बढ़ा ही नहीं पाएंगे। साथ ही साथ कुछ लाइफ हैक्स के विषय में भी बताऊंगा जिनके माध्यम से आप अपने माइंड को, अपनी बॉडी को बाधित कर सकते हैं, प्रेरित कर सकते हैं अधिक टेस्टोस्टेरोन के उत्पादन के लिए। तो चलिए बिना देर किए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को मैं अपने अगले आने वाले वीडियो का विषय बता देना चाहूंगा और वो है प्री मैच्योर इजैकुलेशन। मैं आपको उसके विषय में विस्तार से बताने का प्रयास करूंगा कि आखिर किन कारणों की वजह से यह समस्या उत्पन्न होती है और किस प्रकार इस समस्या से सदैव सदैव के लिए छुटकारा संभव है, क्योंकि मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने बहुत सी अंग्रेजी, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक दवाइयाँ खाई हैं पर कोई भी लाभ नहीं प्राप्त हो रहा। क्यों नहीं हो रहा वो आपको उस वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगा। और एक बात का मैं यकीन दिला देना चाहूंगा, जो जानकारी मैं आपको उस वीडियो में देने वाला हूं वो आपने पूरे यूट्यूब पर कभी नहीं देखी होगी, एक साथ आपको वो जानकारी कहीं पर भी नहीं मिलेगी। वैसे वो वीडियो मैं अगले सप्ताह लेकर आने की सोच रहा हूं, पर अगर आज के इस वीडियो पर 1000 लाइक आ जाते हैं, 1000 लाइक्स आ जाते हैं पहले, तो मैं तुरंत उस वीडियो को आप सभी के लिए लेकर आऊंगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए वापस आते हैं अपने विषय के ऊपर। दोस्तों, प्राकृतिक तौर पर टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने वाला नुस्खा आपको बताने से पूर्व मैं आपको उन जरूरी कार्यों से, उन जरूरी चीज़ों से परिचित करवा देना चाहूंगा जिनका होना टेस्टोस्टेरोन के लेवल को बढ़ाने के लिए अत्यंत ही अधिक आवश्यक होता है। इसमें पहला है विटामिन डी का स्तर। दोस्तों, एक सर्वे के अनुसार 90% से भी अधिक भारतीय लोगों में विटामिन डी की कमी पाई गई। और क्या आपको पता है कि विटामिन डी की कमी के चलते हमारा शरीर प्राकृतिक तौर पर टेस्टोस्टेरोन का उत्पादन अच्छी प्रकार से नहीं कर पाता, जिसके चलते विटामिन डी की कमी से जूझ रहे लोगों में टेस्टोस्टेरोन का स्तर भी कम पाया जाता है। तो अगर कोई अपना टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ाना चाहता है तो उसे यह भी सुनिश्चित करना होगा कि उसके शरीर में विटामिन डी का स्तर उचित मात्रा में बना रहे। इसी के साथ ही टेस्टोस्टेरोन का उत्पादन उचित प्रकार से होता रहे, इसके लिए कुछ ऐसी ही आवश्यकता जिंक की भी होती है। तो आपको यह भी सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने भोजन से जिंक भरपूर मात्रा में प्राप्त हो। इसके अलावा एसेंशियल अमीनो एसिड की भी बहुत अधिक आवश्यकता होती है अगर आप अपने टेस्टोस्टेरोन के स्तर को वाकई बढ़ाना चाहते हैं। हालांकि डिटेल में मैं अधिक नहीं जाऊंगा, पर इनकी भी बहुत अधिक आवश्यकता रहेगी। हालांकि नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड की भी इतनी ही आवश्यकता होती है, पर उनको हमारा शरीर खुद से बना लेता है अगर उन्हें भरपूर मात्रा में एसेंशियल अमीनो एसिड मिलते रहें तो। इन दोनों के विषय में आप थोड़ा गूगल कर लीजिएगा, आपको काफ़ी अधिक जानकारी इनके विषय में मिल जाएगी। इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ की भी आवश्यकता होती है और वो है अच्छी नींद। जी हाँ, अच्छी नींद के कमी के चलते एंजाइटी, स्ट्रेस जैसी विभिन्न समस्याएं हमें घेर लेती हैं और इसके चलते हमारे शरीर में कोर्टिसोल का स्तर बढ़ना प्रारंभ हो जाता है, जो कि एक प्रकार का हार्मोन है और यह कोर्टिसोल हमारे टेस्टोस्टेरोन के लेवल को कम करने का कार्य करता है, क्योंकि यह दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं। एक बढ़ेगा तो दूसरा कम होगा, दूसरा बढ़ेगा तो पहला कम होगा। तो अगर किसी भी कारण के चलते कोर्टिसोल का स्तर हमारे शरीर के अंदर बढ़ता है तो टेस्टोस्टेरोन का स्तर भी अवश्य ही कम होता हुआ दिखाई देगा। तो ऐसे में अगर हमें अपने टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाना है तो कोर्टिसोल के स्तर को कम करना बहुत अधिक आवश्यक होगा। इसके लिए अच्छी नींद, घबराहट, बेचैनी आदि समस्याएं दूर होना अत्यंत ही अधिक आवश्यक हो जाता है। दोस्तों, यहाँ मैं आपको एक छोटा सा लाइफ हैक बताने वाला हूँ जिसके माध्यम से आप अपने बॉडी को, अपने माइंड को प्रोग्राम कर सकते हैं अधिक टेस्टोस्टेरोन के उत्पादन के लिए। इसके लिए आपको करना केवल ये है कि रात को सोने से पहले थोड़े से गाने सुनने हैं। कौन से हो गाने, ध्यान से सुनिए। आपको वो गाने या वो संगीत सुनना है जो आपका प्रिय संगीत था जब आपकी उम्र 16 से 22 साल के बीच थी। मतलब इस उम्र के दौरान आपका जो प्रिय संगीत था, जिसको सुनकर आपके मन में उत्साह, ऊर्जा की वृद्धि होती थी, आपको वो संगीत रात को सोने से पहले एक बार अवश्य सुनना है। दरअसल 16 से 22 साल के दौरान का जो समय होता है, उस समय हमारा Testosterone Level हमारे शरीर में पीक पर होता है। तो ऐसे में जब भी हम कोई संगीत सुनते हैं जो हमें अच्छा लगता है, जिसके सुनकर हमें उत्साह, ऊर्जा की प्राप्ति होती है, वो हमारे शरीर में टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने का कार्य करता है। तो इस प्रकार आप अपने माइंड को एक झूठा आभास दे सकते हैं, वो अनुभूति दे सकते हैं जिस समय वह अधिक टेस्टोस्टेरोन के उत्पादन के लिए हमारे शरीर को प्रेरित करता था। कुछ वैसे ही आप आज भी इस माध्यम से उसे प्रेरित कर सकते हैं, है ना कमाल की बात। हम ढूंढते हैं महंगी महंगी दवाइयों में हमारी बीमारियों का इलाज हो जाए, पर इलाज फ्री में भी संभव है, बस सही गाइडेंस की जरूरत होती है।
दोस्तों, अगला जरूरी कार्य है वो है एक्सरसाइज। वो भी शाम के समय अगर आप कर सके तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। खास तौर पर आपके लेग्स की, आपके पैरों की मसल्स की एक्सरसाइज अगर आप करेंगे तो ज़्यादा अधिक आपको लाभ प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। बिना एक्सरसाइज किए आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि आपका टेस्टोस्टेरोन का स्तर पीक पर बना रह सकता है। चलिए, बहुत हुई बातें, अब आते हैं नुस्खे के ऊपर। दोस्तों, यह नुस्खा मैं तीन चार भागों में विभक्त करने का प्रयास करूंगा ताकि हर कोई इसका प्रयोग कर पाए, हर कोई अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से इसमें, अपनी इच्छा के हिसाब से इसमें फेरबदल कर सके। तो इस नुस्खे का जो सबसे प्रमुख भाग है उसके लिए आपको आवश्यकता होगी अश्वगंधा 100 ग्राम की मात्रा में, कोच बीज चूर्ण 100 ग्राम की मात्रा में, गोखरू 100 ग्राम, त्रिकटु 100 ग्राम और शिलाजीत 10 से 20 ग्राम की मात्रा में। इन सबको अच्छी प्रकार से मिलाकर 5 से 8 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम खाना काफ़ी लाभदायक रहेगा। और अगर कोई नॉनवेज खाता है, मांसाहार का सेवन करता है, तो इसके अंदर 20 ग्राम जोहर खसिया भी मिला सकता है, उससे इसके प्रभाव में और अधिक वृद्धि होगी। इसके अलावा भी अगर इस नुस्खे में 3 से 12 ग्राम की मात्रा में बसंत कुसुमाकर रस मिलाकर प्रयोग किया जाए तो निश्चित तौर पर इस नुस्खे का प्रभाव और भी अधिक सकारात्मक रहेगा और भी अधिक तेजी के साथ यह कार्य करेगा। दोस्तों, कमाल का यह नुस्खा है। इस नुस्खे के ऊपर मैं और भी अधिक कार्य करने का प्रयास कर रहा हूं, इसे और भी अधिक सुधारने की मैं कोशिश कर रहा हूं और काफ़ी हद तक मुझे सफलता की भी प्राप्ति हो रही है। और मेरा एक प्रयास और भी रहेगा कि इस नुस्खे को और अधिक अच्छा बनाकर और अधिक सुविधाजनक रूप में आप सभी के लिए मैं जल्द से जल्द लेकर आऊँ। आप सभी के प्यार और प्रार्थनाओं से मुझे लगता है कि यह बहुत ही जल्द सच होता हुआ दिखाई देगा। आशा करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव, अपने सवाल कमेंट्स के माध्यम से बताइए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।